उत्र पर्देश के हर्दोई की कोत वाली सांडी शेतर के बघराई गाउं में बच्चों के क्रिकिट मैच खेलने पर परिवार वालों में विवाद हो गया आपको बता दे कि एक दबंग नशे बाज ने घर की जट पर चड़ कर जम कर इट पत्तर चलाए विवाद में चार लोग घाल हो गई जिने इलाज के लिए अस्पताल में भीजा गया पुलिस पूरे मामले में कारवाही में जुट गई है यहाँ आपको बता दे कि सांडी थाना इलाके के बघराई गाउं में सुभे बच्चे एक खेत में मैच खेल रही थे बताया जाता है कि तभी गाउं का एक दबंग यूवक रामवीर शराप के नशे में धुत होकर वहाँ पूँचा यूवक बच्चों से गाली गलोच करने लगा इसकी सुचना मिलते ही मोगे पर पहुँचे सुवेदार राम किशोर ने उसको रोका तो रामवीर ने उसको लाठी डंडे से पीटना शुरू कर दिया विवाद होते देख जब गाम के लोग मोके पर पहुँचे और मना किया तो दबंग रामवीर नशे में अपनी छट पर चड़कर नीचे खड़े गाम के लोगों पर इट पत्तर बरसाने लगा जिससे करीब चार लोग घायल हो गए घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भेज दिया गया है सुचना पर पहुँची पुलिस ने समझा भुजा कर दबंग रामवीर को नीचे उतारा और हिरासत में ले लिया सियो राकेश वसिस्त ने बताया कि मामले में कारेवाही चल रही है हर दोई से समझा दाता शाहिद अली की रिपॉर्ट तो यह और रामवीर दोनों ने उनके उपर लाठिया हो जाए और उनका क्रिकेट करा रहे सब भेंक फांक दिया दालिगरोज किया उनको बगा दिया चलो कोई बात नहीं इसके बात मैं सुभय लेटिन गया इदर बहुत अले करके जब हमारा इसके कोई बात भी नहीं हुआ मैं इसको शिवाए बहिया करके बोलते नि भाई यह था है इसके बावजूद यह यहां बैठा तक घाणा बन देखिए इस पिल्डर के पास में किलोमीटर नमबर फाइफ यहां बैठा हुआ था तो इसने हमें तो लेटिन जाड़ा था बहुत अले करके कोई हमें सक्सवाल था नहीं तो इसने यह डंडा है यह डंडा था आओ इसन के साथ में किर्केट को लेकर कुछ विवाद हो दया था जिसमें एक व्यक्ति आया और जो स्राव के नसीरों बता रहे थे कि उन्हों उतपात किया है दोनों पक्सकुतरब सर जगड़ा हुआ है पता चला है कि इसमें कुछ पत्राव भी होगा है विदिक कारवाई की जा र जगड़ा एन जगड़ा